प्रात्री के मोके पर कांडरा पंचायत के कांडरा गाउं में प्रख्यात भचक गायक हमन दूबे बजन संधिया का आयोजन किया गया हमन दूबे जहरखंड और बंगाल में बजन गायक और प्रखर प्रवचन करता के रूप में विख्यात है जिने सुनने बड़ी सेंखा मे में लोग उमर पड़ते हैं कांडरा के इस भजन संध्या काजकरम में बतोर मुटकति थी के तोर पर डीफोकस के एंकर हिमानसु ने इसमें सिर्कत किया हिमानसु के यहां पहुचने पर आयोजक कमिटी और ग्रामिनों ने उनकी भब अगवानी की और फूल मालाओं से उन्हे लाग दिया कांडरा वासी सभी उम्र के लोगों ने हिमानसु की जोरदार अगवानी करते हुए उनका खुब आधर सतकार सम्मान किया सतकार सम्मान के पस्चात गनमान लोगों की उपस्थिती में हिमानसु ने फिता काट कर इस भजन संध्या का उदगाटन किया कांडरा पहुचने पर हिमानसु एक बार फिर अपनी पुरानी यादों में खो गए जो रोचकता से परिपुर्ण हुआ करती थी। लोगों के आगरा पर हिमानसु ने उन यादों को सब के बीच रखकर उन्हें भी पुरानी यादों में खो जाने को विवस कर दिया। परिवार की यह परंपरा को उनकी नई पिडिया भी बकायादा निभाती चली आ रही है। इस बार भी इस पूरे समारों में पांडव अजय समित पूरे पांडव परिवार तन मन से भगवान संकर और माता पार्वती की सेवा पूजा करते दिखे और सभी कार्जकरमों के आय हमारे इस परिवार के सारे फाइवाइब हैं लगवववववव जैए ठीक ही हम पिछे है जोरदार पाली विद्दू इसमासिप राति जल्गेना हुआ फ़स्यां सारे शहर में आपसा कोई नहीं सारे शहर में आपसा कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं यही तूच तर राप भोज में कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं मैं बहुत ही सोवाग साले हूं कि मेरे बड़े भाई पांडो भीया ने आज उस जगह पे बुलाया है जहां साथ साल पहले मैं आया है अपको बताओं कि बहुत कम लोग जानते हैं कि कांटरा गाउं से मेरा बहुत गहरा रिले से आज सीव जी की साधी है महासीवरातरी है और सीव के मेरे बअवगट बड़ी आज था आज से करीबन साथ साल पहले हम लोगों ने एक छोटा सा कैम इसी सामने में लगाया था और जब इस समय हम लोग पकीप लगाने के लिए आये थे चिरका जाने वाले लोगों के लिए सेवा करने आये थे तो कांडरा के लोगों ने मुझे से कहा था कि बाभू इस जगह पे आप पेंप लगा रहा है यह चापा कर तो चलता है यह नहीं है पानी कहां से लाओगे हमारी आर्थी किसी भी उतनी अच्छी नहीं थी कि हम लोग पानी कहीं से मना लेते लेकिन आस्था बहुत जवर्दस थी हम लोगों ने भी जित खाना था कि चिरका जाने वाले लोगों की सेवा जरूर करेंगे चाहे जोग हो जाओ मुझे याद है कि करीबन 11 मुझे मैं यहां पहुंचा था और इस जगह पन जब चापा कल तो हम लोग चला रहे थे तो एक मार्टी पानी के बाद 15 मिनट रुकने को काउवाले कर दे क्योंकि पानी इस चापा कल में नहीं आया करता था करीबन 12 मुझे रात मुझे याद आया कि यह जो पानी मैं उठा उठा कर लोगों को ठेक रहा हूं वो पानी कहां से आ रहा है यह तो वही चापा कल है जो इतना तेजी से चल रहा है जो सुबह चल ही नहीं रहा तो उस दिन ही आम लोगों ने सोचा था कि जब तर जीवित रहेंगे चिरका जाने वाले लोगों का सिवा जरूर करेंगे तो करते हैं कि भगवान को महसूस किया जाता है मखवान गन-गन में है आपके दिलों में भी है तो आप भी उसे भगवान को याद करें आपके पास जरूर आएंगे फिर से मैं पांडो भरिया के धन्यवाद देना चाहूंगा उस जगा पर बुलाकर वो तस्वीर दिखाकर मेरी पुरानी यादों को ताज़ा आ जा दिया जिसके लिए तमाम पांडो भरिवाद, पांडो भरिया का और कांडरा के तमाम निवासियों को धन्यवाद